हेलो एक बार फिर से यूटीव चैनल पर यह आज का सेकंड लेक्चर है जनरल एकनॉमिक्स का जो आपके फा के एक्जाम में दस नंबर का रहने वाला है यह पोर्शन ठीक है हम लोग इस पोर्शन को भी टॉपिक वाइस करेंगे आज हम लोग एकनॉमिक्स का फर्स टॉपिक करेंगे इंडिटिल थ्रू MCQ ठीक है पहला टॉपिक आपका जो एकनॉमिक्स का यह बेसिक टरंस एकनॉमिक्स की वह देखेंगे हम लोग इसमें ठीक है साथ-साथ में ट्रैक्टिस करेंगे MCQs विध रिविजिन ठीक है अगर आप लोग अन्हीं भी पढ़ा है तो बे फि जिरू करते हैं हमारा practice set first ठीक है इसकी PDF आपको मिलेगी बाई टेलीगरम चैनल पर टेलीगरम चैनल का लिंक जो है description में आपको मिल जाएगा वहां से जॉइन कर लेना PDF आपको free of cost वहां मिल जाएगा first इंडिया aims to achieve 5 trillion dollar economy by which year 2022 2024 2026 या 2030 कब तक इंडिया ने 5 trillion dollar economy बनना है ये 2019 में हमारे प्यारे ठीक है प्रधान मंत्री ठीक है PM जी ने मोदी जी ने कहा था कि भाई हमें 2024 तक 5 trillion dollar की economy बनना है clear याद रखना है तो option हमारे पांसर आजाएगा option B अब economy की बात चड़ी है तो economy है क्या चीज भाई ठीक है economy क्या चीज है हमें पहले चीज समझना किया economics जो आपका portion है economics क्या चीज है ये branch है किसकी science की ब्रांच है ये science की दो क्या करती है बाई deal करती है किसके साथ theory के साथ जो frame करती है क्या limited resources को clear limited resources को क्या करती है ये जो limited resources उनको distribute करती है ताकि maximum satisfaction मिल सके उस resources से maximum satisfaction clear भाई ठीक है limited resources से maximum satisfaction मिल सके उसको हमारी economics जो है वो हमें समझाती है clear ये है हमारी economics और father of economics किसको कहा जाता है ठीक है father of economics कहते है वाई Adam Smith को clear Adam Smith याद रखना Adam Smith की एक book आई थी याद रखना है wealth wealth of nation पूछा भी जा चुका है ये आप से कब आई थी ये याद रखना है 1776 में Adam Smith father of economics wealth of nation इसने book दिखी थी कब 1776 में clear ये था हमारा पहला सवाल जिसका option आपका मिल गया है option B clear भाई चलिए next question देखिए जी येस बहुत प्यारा कोशन है mixed economy means mixed economy का मतलब क्या होता है where agriculture and industry are given equal importance okay जी where public sector and private sector co-exist in the national economy okay where process of globalization is affected by the heavy dose of swadashi in national economy okay we are the center and states are equal partners in economic planning and development ab mixed economy क्या चीज़ है ये समझने के लिए हमें types of economies समझने पड़ेंगी type of economies कितनी होती है तीन टाइब की होती है बाई कौन कौन सी होती है बाई capitalist economy socialist economy capitalist है socialist है and है अपने पास mixed ये तीन टाइब की अपने पास आ जाती है economies ठीक है अब सर ये तीन टाइब का है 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 क्या चीज़ है capitalist में जो होती है इसमें जो main resources होती है okay main resources तो वो किस sector के पास होती है private sector के पास और socialist में जो main resources specific resources जो most important one होती है देश चलाने के लिए तो वो सारी government सेक्टर के पास होती है, मिक्स्ट में जो स्पैसिफिक रिसोर्स होती है, में वो गवर्मेंट के पास होती है, बट प्लस प्राइवेट सेक्टर भी इसमें बराबर का हिस्सेदार होता है, क्लियर भाई, capitalist economy, socialist economy and mixed economy capitalist economy, आपको example पुछा जाए तो, US है आपके पास socialist economy, रशिया है आपके पास, चाइना है आपके पास mixed economy, इंडिया है आपके पास and पाकिस्तान है आपके पास क्लियर, capitalist, socialist and mixed economy समझाई, अब जो capitalist economy है, ये term किस ने दी थी भाई, Adam Smith ने Adam Smith, लिख ले ना भाई, ये pen copy साथ में रखना है और ये लिखते रहना socialist किस ने दी थी भाई, काल मार्क्स okay, काल मार्क्स and mixed economy का किस ने बताया था आपको जॉन कीन्स, ठीक है, तो ये था हमारा second question, जिसका explanation आपको मिल गई है, तो आपको आपको पता चल गया, कौन सा option है correct है, तो मैं बता देता हूँ, option B है, हमारे पास यहाँ पर correct answer, ठीक है, option B is the correct one, clear, explanation आपको PDF में मिल जाएगी, PDF आप लोग डाउनलोड कर लीजेगा, अपने टेलेग्रम चैनल से, mixed economy in India means, co-existence of large and cottage industries, foreign collaboration ऐसा तो कुछ है नहीं बाई, और large and cottage industries की हमने बात नहीं की थी, इनमें कहीं, co-existence of public and private sector, बिल्कुल सही बात, आगे एक option हमने पढ़ना ही नहीं है, clear, तो option C हो मतलब क्या है, existence of both small and large industries, हमें नहीं मतलब इस से, existence of both private and public sectors, बिल्कुल सही, यहां हो जाएगा भी हमारा correct one, ठीक है, अब next one, existence of both primary and secondary sector, अब यह sectors of economy क्या है, clear, चलो, अगला question करते हैं, फिर आपको primary and secondary sector, और tertiary sector, यह इन सारे के बारे में भी बताया जाएगा, बे फिकर रहे ह Indian economy is Indian economy क्या है, mixed economy, socialist economy, capitalist economy, गानियन economy, अभी आपको बता दिया था, यह mixed economy है, clear option A हो जाएगा, हमारा correct answer, तो जिसमें हमें time waste नहीं करना है, जल्दी जल्दी चलेंगे, जहां मुझे लगए का explanation की जरूरत है, जहां आपको basic concept समझाने की जरूरत है, तो वहां पे आपको conceptual knowledge भी दी जाएगे, which of the following is the main characteristics of Indian economy, Indian economy का main characteristics का है, भाई, यह mixed economy है, यही इसका main characteristics है, clear, which type of economy does India have, इंडिया के पास कौन सी type की economy है, तो भाई, mixed economy है, क्या है, option C, mixed economy, option C, clear, eighth, it will be true to classify India as, इन में से, इंडिया को किस में हम classify कर सकते हैं, food deficit economy, economy, ok, labor surplus economy, trade surplus economy, capital surplus economy, तो भाई, यह है, labor surplus economy, ठीक है, इंडिया is a labor surplus economy, ठीक है, चलिए जी, option B है, हमारे पास correct answer, ठीक है, तो इंडिया को जो classify किया जाता है, as a labor surplus economy, क्योंके, इंडिया में जो large, vast number of population, जो है इंडिया में, वो unlimited हैं, workers, जो काम करना चाते हैं, subsistence wage के उपर, मतलब के subsistence wage क्या होई, कि हमारा भाई, घर चूला जल जाए, उतना पैसा देदो, हम ध्याडिया आपकी लगा देंगे, काम आपका कर देंगे, और 2030 तक यह projected है, कि हमारे पास 245 million, ठीक है, workers, skilled labor, हमारे पास surplus में होंगे, clear, चालिए जी, next question देखिए, question 9, तीसरा, तीसरा, चोथा, या पहला और चोथा, तो yes, आपके पास जो correct option बनता है, तो वो है option A, that is 1 and 2, clear, 1 and 2, low per capita income, low rate of capital formation, ठीक है, dependency rate के कोई इसमें कुछ नहीं है, workforce, जो है, large literature sector में, इसका भी कुछ भी नहीं है, जो underdeveloped economy, underdeveloped मतलब, जिसकी खस्ता हालत है, अभी developing भी न नहीं हुए है, वो underdeveloped है, उसको अभी development होनी है, तो जो underdeveloped economy होती है, generally उसके characteristics जो होते हैं, वो बिलकुल भाई क्या होते हैं, low per capita income रहती है, उनकी, high rate of population growth रहती है, excessive dependence on backward agriculture रहती है, capital formation जो है, वो लो रहती है, इनकी, high level of unemployment होता है, यहाँ पे, low level of living होता है, यहाँ पे, high levels of poverty and illiteracy होती है, उसमें, technical industrial backwardness यहाँ पे होती है, low dependency ratio होती है, workforce जो होती है, largely tertiary sector में feature करती है, developed economy में, यह किसकी बात चल रही है, developed economy की, तो अभी हमने क्या देखा था, underdeveloped, ठीक है, तो underdeveloped economy में हमारे जो पहले दो पॉइंट है, वो हमारे बिलकुल सही बैठ रहे हैं, तो आप के पास option A हो जाएगा, यहां बिलकुल correct answer, clear, option A is the correct answer, clear रही, चलिए, next question देखिए, which of the following correctly explain that India is an underdeveloped economy, ठीक है, इन points में से कौन सा correct है, जो इंडिया को underdeveloped economy बताता है, inequitably distribution of income, high dependency ratio, slower rate of increase in national income, change in banking and financial sector, तो यहां पे आपने, नीचे code से चुनने हैं कि कौन सा code सही है और कौन सा गलत है, तो yes, it's option D, तो D मतलब none of the above, क्यों भाई, none of the above क्यों, inequitable distribution, जो income की होती है, वो high dependency ratio रखता है, और slower rate of increase in national income, और correctly explain करता है, कि इंडिया जो है, underdeveloped economy है, बैंकिंग और financial sector में, और ना के characteristic है, कि underdeveloped economy की, क्योंकि हम लोग developing है, ठीक है, developing में हैं, ना के हम लोग बिल्कुल खस्ता हालत में हैं, developed नहीं कहलाएंगे हम, हम अभी underdeveloped भी नहीं कहलाएंगे, हम लोग अभी developing country कहलाते हैं, तो option D हमारा हो जाएगा, यहाँ पर correct answer, clear, चलिए, question 13 पे आजाओ, the Indian economy is characterized by, Indian economy is characterized by, Indian economy यहाँ पर किसे characterized की जाती है, pre-dominance of agriculture, ठीक है जी, pre-dominance of industry, low per capita income, massive unemployment, तो unemployment देखने को बिल्कुल सर मिलती है हमारे इंडिया में, low per capita income, बिल्कुल सर मिलती है, जाँ देखने को, pre-dominance of industry, बिल्कुल नहीं भाई, industry में हम लोग पहले से dominant नहीं कर रहे है, pre-dominance of agriculture, बिल्कुल सर हमारे पास यह सही है, first, third and fourth हमारा हो जाएगा, यहाँ पे correct answer for question 13, ठीक है, तो option D है हमारे पास यहाँ पे correct answer, clear, चलो जी, next question देखो, which of the following is a non-economic element in growth of country, ठीक है, country के growth में इन में से कौन सी non-economic element होता है, अब economic element और non-economic element कौन-कौन से होते हैं, तो अब हम लोग इसको देखेंगे, one by one, पहले देख लो, options, social behavior, natural behavior, energy resources, capital resources, तो yes, it's a social behavior, यह non-economic होता है, clear, यह non-economic होता है, तो option E हो जाएगा, question 14 का correct answer, आजाओ भाई, अब one by one देखते हैं, factors कौन-कौन से होते हैं, economic development के, जो determine करते हैं, economic factor और non-economic factor, आपके पास पहले economic factor हैं, जैसे natural resources है, energy resources है, labor force और population है, capital formation है, technology और innovation है, capital output ratio है, और organization से, यह सारे हमारे पास क्या है, economic factor हैं, जो हमारे economically, economy को boost करते हैं, non-economic factors कौन-कौन से हैं, social component, जैसे कि हमने अभी देखा, social behavior था, clear, religious component है, political component है, international component है, और scientific component है, यह हमारे non-economic component कहलाते हैं, ठीक है, non-economic factors, clear, चलिए जी, next question देखे, question 15, which of the following feature indicates that Indian economy is a developing category, Indian economy developing category में है, यह कौन सा, इन में से, जो code है, वो बताता है, कौन सा इन में से feature सही है, occupation is mainly agriculture, disguised, unemployment, poor quality of human capital, high per capita, intake of proteins, ठीक है, अब आपने इन में से codes चुनने हैं, और बताना है, कौन सा correct one है, तो आपके पास option D है, बिल्कुल correct पहला, दूसरा और तीसरा, अब यहां देखते हैं, हम लोग developing economy जो इंडिया की है, उसके following points कौन कौन से हैं, जो हमें बताते हैं, हम लोग एक developing economy हैं, developing economy की क्या निशान ही होती है, आपको बता दू, यह points developing India, इंडियन economy जो है, वो एक developing economy है, तो उसके साथ साथ low per capita income है, यहाँ पे, excessive dependency है, agriculture पे, और mainly, जो occupation रहता है, developing economy का, उसका mainly agriculture होता है, अक्यूपेशन जो वहां के लोगों का होता है, वो किसमें रहता है, agriculture पे रहता है, हाई rate of population growth और over population होती है, यहाँ पे, existence of chronic unemployment in disguised employment, poor rate of capital formation, low level of technology, lack of infrastructure देखने को में लगा आपको, low industrial development है, market imperfection होगी, यहाँ पे, low level of living of average Indians, यह सब points आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पे, क्या poverty आपको काफी ज़्यादा देखने को मिलेगी, high level of poverty होगी, ठीक है, यह सब point आपको देखने को मिलेंगे, हमारे developing economy के features में, यह characteristics होते हैं हमारे developing economy के, जो कि हमारी इंडिया है, वो एक developing country है, इसके साथ साथ अभी हमारा एक, क्या राय गया था भाई, starting में मैंने आपको बताया था, मैं अभी बताऊंगा आपको, क्या, that is, sectors, okay, one sec, अब हम लोग एक बार discuss कर लेते हैं, sectors of economy, then हमारा समझो, topic यह, basics का topic खतम, कुछ छूट गया हो, यह कुछ ऐसा हो, जो आपको लग रहा हो, कि सर थोड़ा सा और explain कर दो, तो comment कर दो, मैं आपको समझा दूँगा, clear, next one, sectors, okay, आजाओ, sectors, कितने type के होते हैं, पहला है आपके पास primary sector, दूसरा है आपके पास secondary sector, तीसरा है आपके पास है, tertiary sector, ठीक है, primary, secondary and tertiary, primary sector जो है, वो deal करता है natural resources पे, ठीक है, that is raw goods, primary sector जो है, वो include करता है आपका जैसे agriculture, agriculture, agriculture है, आपके पास fishing है, उसके बाद आपके पास mining है, उसके बाद आपके बास dairy है, तो यह जो सारी elite activities है, agriculture से related, primary sector में include होती है, तो यह था हमारा primary sector, next one is, हमारे पास क्या है, secondary sector, secondary sector क्या है, जो primary sector के goods को, ठीक है, convert करता है, finished products में, ठीक है, यह आप लोग यह लगों, primary products को convert करता है, क्या करता है, convert करता है into finished goods, तो वो हमारा कहलाता है क्या, secondary goods, अब agriculture में आप लोगों ने आटा, ठीक है, वो क्या है, raw material जब आप वहां से उगाते हो, वो हो गया आटा, वो आटा लाया आपने उसको convert कर दी, आपने biscuits में, ठीक है, biscuits हो गए आपके, bread होगी आपकी, तो यह आटे से बन गया ना, तो यह आपकी किस में आगी आप, secondary sector में, क्या, जो processed हो जाए, ठीक है, जब कुछ product को आप लोग process करके आगे further बेचे, तो वो secondary sector में fall करती है, primary sector, secondary sector, third one is, जो आपके पास आता है, tertiary sector, that is a service sector, इसको हम लोग बोलते हैं, service sector, ठीक है, यह जो है, हमारी, यह activity help करती है, development हमारे primary और secondary sector में, जैसे इसमें क्या-क्या आजाएगा, banking sector है, clear, उसके बाद transport sector है, उके भाई लोग, उसके बाद आपके पास communication sector है, storage sector है, यह सारी चीज़े, educational sector है आपके पास, clear, यह सारी चीज़ें किसमें आती हैं, आपकी tertiary sector, clear भाई लोग, अब एक चीज़ और पता होने चीज़े, आपको, इंडिया के first, economist, ठीक है, economist आप बोल सकती हो, जिनको Nobel Prize मिला है, वो कोन है, तो नाम याद रखना है आपने है, अमरित्य सेहन, कब मिला था इनको, 1998 में, ठीक है, economics में इनको मिला था, इंडिया के पहले हैं, जिनको Nobel Prize से नवाजा गया था, clear भाई लोग, यह थी हमारी basics introduction of economics, I hope so, वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक करते हैं, वीडियो अच्छी ना लगी हो, तो हमें बताना कि भाई लोग, हम क्या इसमें improvement कर सके हैं, ताकि आपको जो second line, उसमें आपको थोड़ी से improvement करके लाए जाए, यह question मैंने basic डाले थे, क्योंकि इसमें आपको basic समझान था, next वाली जो वीडियो रहेंगे, उसमें थोड़ा सा हम लोग level भढ़ाते रहेंगे, चलो भाई, पढ़ते रहो, खुश रहो, God bless you, keep learning, keep sharing.